इक फॉजी का दर्द क्या होता है? दिखाना चाहूँगी उन कुर्सी वालों को एक फॉजी की मजबूरी हमें मच छिटी दो, मच भत्ता दो, बस काम यही अप करने दो चाहे वेता नाधा कर दो पर कुत्तों में गोली भड़ने दो उन कुट्टों में गोली भड़ने दो हर हर मोदीक हर घर मोदी ये नारा सिर के पार गया को एक दो गोडी का जिहादी एक सैनिक को थपड मार गया एक सैनिक को थपड मार गया अरे थपड खाय हम उन गद्दारों के इतने भी मजबूर नहीं हम भारत मा के सैनिक है कोई भारे के मजदूर नहीं या तो कश्मीर उन्हें देदो अरे सुलत दिल्ली वालो या तो कश्मीर उन्हें देदो या आरपार का काम करो अब सेना को तो जिम्मेदारी तुम दिल्ली में आराम करो तुम दिल्ली में आराम करो इस राजनीती ने कर छोड़ा है भारत के वीर जवानों को नामर्द बना कर छोड़ा है माहां का आचल स्वच रहे हम गागी भी बन सकते हैं दिली गडियों ही मौन रही हम बागी भी बन सकते हैं एक माहा कश्मीर में पिचने वाले अपने फॉजी बेटे से कहती है कि फॉन किया मारे बेटे को तुने नाग कटाई है तेरी बहना से सब कहते बुजदर तेरा भाई है तेरी बहना से सब कहते बुजदर तेरा भाई है अरे बेटा ऐसी भी क्या मजबूरी थी ऐसी क्या लाचारी थी कुछ कुछ खुत्तों की टूली तुम सब शेरों पर भारी थी गिदर बेटा करके वह मां कहती है कि गिदर बेटा पैदा करके मेरे कोखल जाई है तेरी पहना से सब कहते बुजदर तेरा भाई है वह फौजी अपनी मां की बात सुनके कहता है कि मां इतना भीला चार नहीं था मां म मेरी मजबूरी थी उपर से फर्मान नहीं ता चुपी बहुत जरूरी थी सरकार ही पितवाती है मां हमको उनका थारों से गोली का आदेश नहीं है दिली के दरबारों से गिन गिन कर मैं बदला लूँगा गसम आज यह खाता हूं तू गुडिया ना बुजदिल उसका भाई ह तू गुडियास ने कहते ना बुजदिल उसका भाई है अनोने होने से पहले फैला दो इन बातों को अगर बहना के सचे भाई हो तो बता दो इन बातों को भारत माता की जै